हेलो दोस्तों, Mkn Academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक का ओल्ड पेपर। और दोस्तों ये जो पेपर है वो आपके यूपी मेट्रो, DMRC और जयपुर मेट्रो, इन तीनों एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आगे आने वाले जो यूपी मेट्रो के एग्जाम्स हैं उनके लिए जो है इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक का जो ओल्ड पेपर है वो मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें और बेल Icon को दबाएँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो है एक ओल्ड पेपर है और दोस्तों ये जो पेपर है वो ऑफलाइन हुआ था। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के टेक्निकल जो पार्ट के जो क्वेश्चन है उसकी। और दोस्तों इस वीडियो में आपको लगभग जो है 75 जो ट्रेड के जो क्वेश्चन है वो आपको बताए जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें वोल्टमीटर प्रयुक्त होता है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है परिपथ सही समानांतर में, यानी कि दोस्तों जो वोल्टमीटर है वो परिपथ में समानांतर में उसका जो प्रयोग है वो किया जाता है। फिर है दोस्तों इसमें 220 ओम 5% प्रतिरोध हेतु कलर कोड क्या है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है ए, यानी कि लाल, लाल, भूरा और स्वर्ण। और दोस्तों ये जो कलर कोड है वो आपको जो है सारणी से जो है इसे हल करना पड़ेगा। और लगभग दोस्तों हर मेट्रो एग्जाम्स में जो कलर कोड वाले क्वेश्चन है वो आते हैं। और इसके अलावा दोस्तों जो बाइनरी के क्वेश्चन है वो भी आते हैं। तो दोस्तों आप एक बार इन कलर कोड के क्वेश्चंस को और जो बाइनरी के क्वेश्चन है उन्हें एक बार आप अपने जो है अपनी नोटबुक में मिला करके जाएँ। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें एलसीडी का तात्पर्य क्या है, यानी कि इसका फुल फॉर्म बताना है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है दो, यानी कि लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, यानी कि एलसीडी का पूरा जो नाम है वो है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, और अगले क्वेश्चन में आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें दोस्तों यूनिवर्सल द्वार है। तो दोस्तों इनमें से कौन से गेट है जो यूनिवर्सल होते हैं? तो दोस्तों वो है नैंड और नोर, यानी कि ये जो दोनों गेट है वो क्या है, यूनिवर्सल गेट है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों एंड किसकी तरह कार्य करता है, यानी कि जो एंड गेट है वो किसकी तरह कार्य करता है? तो दोस्तों वो करता है श्रृंखला परिपथ की तरह, यानी कि इसका जो आंसर वो होगा दो नंबर। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें कला विस्थापन घटित होता है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है एक नंबर, यानी कि सीई एम्पलीफायर में, यानी कि कॉमन एमिटर जो एम्पलीफायर होता है उसमें जो है कला विस्थापन क्या होता है, घटित होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें, और जो अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों उसमें आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें दोस्तों यदि 660 ओम के दो प्रतिरोधक समानांतर रूप से जोड़ दिए जाते हैं तो कुल प्रतिरोध क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा ए नंबर, यानी कि 303 ओम, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें 100 किलोहर्ट्ज की आवृत्ति के प्रति एक 0.01 माइक्रोफेरेड संधारित्र का धारिता प्रतिघात क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो आंसर वो होगा डी, यानी कि एक सौ उनसाठ ओम, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें, और दोस्तों आप इसमें देख सकते हो 455 किलोहर्ट्ज की आईएफ से युक्त एक सुपर हेटेरोडाइन रेडियो रिसीवर 1205 किलोहर्ट्ज के सिग्नल पर ट्यून किया जाता है तो प्रतिबिंब आवृत्ति क्या है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है इनमें से कोई नहीं, यानी कि दोस्तों इनमें से जो है कोई भी इसकी जो है ट्यून आवृत्ति नहीं होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, और अगले क्वेश्चन में दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो तो दोस्तों इसमें जो है वो दिया गया है एक बाइट में बिटों की संख्या होती है। तो दोस्तों एक बाइट में कितने बिट होते हैं? तो दोस्तों वो होते हैं आठ बिट, यानी कि दो नंबर इसका जो है राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों दो इनपुट यानी कि नैंड गेट का आउटपुट निम्न होता है जब केवल तभी जब दोनों इनपुट ऊर्ध्व हो, यानी कि दोस्तों जो दो इनपुट नैंड गेट है उसका जो आउटपुट है वो निम्न कब होता है, जब उसके दोनों इनपुट जो है ऊर्ध्व हो, उस समय ये जो है आउटपुट निम्न होता है, यानी कि एक नंबर इसका जो है राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें रडार निर्देशन प्रणाली में पीपीआई का विस्तारित रूप क्या है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है प्लान पोजीशन इंडिकेटर, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें एक अवफलक परिपथ निम्न रूप में कार्य करता है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है ऊर्ध्व पारक फिल्टर, यानी कि दोस्तों इसका होगा हाई पास फिल्टर, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें टीवी रिसीवर में चुंबकारी परिपथ का प्रयोग निम्न के लिए किया जाता है। तो दोस्तों आंसर है दो नंबर, यानी कि फलक के अनुपस्थित रहने पर श्रव्य एम्पलीफायर का क्रियान्वित कर देना, इसके लिए जो है इसका जो है प्रयोग किया जाता है, ये इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों एक स्रोत की आंतरिक प्रतिबाधा three plus J four ohm है, इससे एक प्रतिरोध लोड को अधिकतम विद्युत सप्लाई करने की अपेक्षा की जाती है, तो लोड प्रतिबाधा कितनी होनी चाहिए? दोस्तों इसमें है डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों कौन से एम्पलीफायर में किसी भी इनपुट सिग्नल के न रहते हुए आउटपुट धारा प्रवाहित होती है? तो दोस्तों उसे क्या कहते हैं, श्रेणी ए कहते हैं। और दोस्तों अगर आपको हिंदी में इस तरफ अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आते हैं तो आप इस तरफ जो है अंग्रेजी में देख सकते हैं और इसके माध्यम से जो है क्वेश्चंस को जो है हल कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें उष्मा सिंक आमतौर पर निम्न के साथ संलग्न किया जाता है। तो दोस्तों आंसर है इसका ट्रांजिस्टर का संग्राही, यानी कि दोस्तों इसका जो आंसर होगा कलेक्टर ऑफ ट्रांजिस्टर, इसके साथ में जो है इसका प्रयोग किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों एम के दौरान उत्पादित पार्श्व बैंडों की संख्या कितनी होती है? तो वो होती है दो, यानी कि टू। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों एक डिकेड काउंटर निर्मित करने के लिए अपेक्षित फ्लिप फ्लॉपों की जो न्यूनतम संख्या है वो कितनी होनी चाहिए? वो होनी चाहिए चार, यानी कि ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें क्यू मीटर का प्रचालन किस पर निर्भर होता है? तो दोस्तों आंसर है श्रेणी अनुनाद पर, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों डाटा संक्रमण टेलीफोन लाइनों में मोडेमों का प्रयोग निम्न के लिए किया जाता है। तो दोस्तों आंसर है ए, यानी कि संक्रमण क्षमता बढ़ाने के लिए जो है इनका प्रयोग किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों रडार प्रणालियों में रेट रेस शब्द का प्रयोग निम्न के संबंध में किया जाता है। तो दोस्तों वो है डी, यानी कि डुप्लेक्सर, यानी कि दोस्तों जो रडार प्रणाली होती है उसमें जो है रेट रेस जो शब्द है वो डुप्लेक्सर के लिए जो है प्रयोग किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें निम्न में से सर्वोच्च डाटा गति देने में सक्षम है। तो दोस्तों आंसर है प्रकाशीय फाइबर प्रणाली, यानी कि जिसे हम ऑप्टिकल फाइबर सिस्टम भी कहते हैं, ये इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्रिस्टल दोलित्र का मुख्य लाभ क्या होता है, यानी कि इसका जो प्रमुख फायदा है वो क्या होता है? वो होता है इसकी दोलन की आवृत्ति लगभग स्थिर रहती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें एक ट्रांजिस्टर निम्न का विलोपन करने के लिए एक असंतृप्त स्विच पर काम करता है। तो दोस्तों उसका जो है आंसर क्या होगा, वो होगा टर्न ऑफ समय। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें निम्न में से रव की कौन सी कोटि को उच्च आवृत्ति पर महत्व प्राप्त होता है? तो दोस्तों आंसर है डी, यानी कि संक्रमण रव, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें टीवी में समकारी पल्स निम्न के दौरान भेजी जाती है। तो दोस्तों आंसर है ऊर्ध्वाधर ब्लैकिंग के दौरान इसे भेजा जाता है।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें निम्नांकित में से क्या बढ़ाने के लिए किसी एंटीना में शीर्ष भार का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो होगा प्रभावी ऊंचाई, यानी कि दोस्तों जो है प्रभावी ऊंचाई को बढ़ाने के लिए जो एंटीना होता है उसमें शीर्ष भार का प्रयोग किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पीसीएम की प्रमुख असुविधा यह है कि इसमें वृहद बैंडविड्थ की आवश्यकता होती है। ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एफएम प्रसारण किस बैंड में होता है? तो दोस्तों आंसर है यूएचएफ बैंड, यानी कि अपर हाई फ्रिक्वेंसी बैंड पर जो है एफएम का प्रसारण किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 10 बिट यानी कि पीसीएम का प्रयोग करते हुए लाइन का एक चार किलोहर्ट्ज संकेत भेजना है तो लाइन पर बिट दर इनमें से क्या होगी? तो दोस्तों आंसर है 80 किलोबाइट प्रति सेकेंड, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उर्मिका यानी कि गणित को इनमें से किससे क्षति पहुंचती है? तो दोस्तों आंसर है संचरण विलंब से और वोल्टता स्पाइक, यानी कि इन दोनों से ही जो है इसे क्षति पहुंचती है। इसका जो आंसर है वो होगा 3 नंबर, यानी कि दोनों। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नांकित में से कौन सा तंत्र डिजिटल है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा 2 नंबर, यानी कि स्पंद कोड मॉड्यूलन। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डेल्टा मॉड्यूलीकरण निम्न के समतुल्य है? तो दोस्तों आंसर है डीपीसीएम, इसके जो है ये समतुल्य है। कौन? डेल्टा मॉड्यूलीकरण। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एफएसके का प्रयोग अधिकांशतः निम्न में किया जाता है। तो दोस्तों इसका आंसर है तार संचार, जिसे हम दोस्तों टेलीग्राफी भी कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक सरणी आरएलसी उच्च क्यू परिपथ में धारा निम्न आवृत्ति पर शिखर पर होती है। तो दोस्तों आंसर है ए, यानी कि अनुनादी आवृत्ति के समतुल्य होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ओम मीटर से एक अच्छे डायोड को परीक्षण पर यह इंगित होना चाहिए। तो दोस्तों आंसर है 3 नंबर, यानी कि उच्च प्रतिरोध जब व्युत्क्रम अभिनति हो एवं निम्न प्रतिरोध जब अग्र अभिनति हो, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डायोड बिंदु के योजनात्मक संकेत में तीर इंगित करता है। तो दोस्तों आंसर है 3 नंबर, यानी कि पी प्रकार का पदार्थ जो कि एनोड कहलाता है, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा डायक है, यानी कि दोस्तों इसमें जो है 4 सिंबल दिए हुए हैं, तो इनमें से डायक का जो सिंबल है वो कौन सा है? तो दोस्तों वो है 1 नंबर, यानी कि ये जो है डायक का सिंबल है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा एंटीना तरंग पृथक से सर्वाधिक उत्प्रेरित होता है? तो दोस्तों आंसर है 2 नंबर, यानी कि हॉर्न एंटीना। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उच्च गति अनुप्रयोगों में प्रयुक्त सबसे त्वरित लॉजिक फैमिली कौन सी है? तो दोस्तों वो है ईसीएल। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा एक अस्थिर स्मृति है? तो दोस्तों वह है रैम, रैम यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो Mkn Academy के टेलीग्राम चैनल से आप जो है इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सीआरटी ऑसिलोस्कोप क्या प्रदर्शित करता है? तो दोस्तों आंसर है वोल्टता एवं काल, यानी कि दोस्तों जो सीआरटी यानी कि कैथोड रे ट्यूब ऑसिलोस्कोप होता है वो जो होता है वोल्टता और जो समय होता है उसे क्या करता है, डिस्प्ले पे प्रदर्शित करता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ट्रांजिस्टर संरचना में बीटा किसकी धारा लब्धि है? तो दोस्तों आंसर है डी, यानी कि सीई संरचना, यानी कि कॉमन एमीटर संरचना। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यह किस प्रकार का स्विच है, यानी कि दोस्तों ये जो डायग्राम है वो किसका है? तो दोस्तों आंसर है एसपी डी का ये जो है स्विच है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चित्र में दर्शाया गया ऑपरेशनल एम्पलीफायर परिपथ इनमें से क्या है? तो दोस्तों आंसर है निम्न पारक फिल्टर, यानी कि लो पास फिल्टर इसे कहा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उपयुक्त अभिनति के साथ चित्र में दर्शाया गया ट्रांजिस्टर कनेक्शन इनमें से किस रूप में प्रयोग किया जा सकता है? तो दोस्तों आंसर है एक डायोड के रूप में इसे जो है प्रयोग किया जा सकता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें दिया हुआ है तरंग रूप, यानी कि दोस्तों यहाँ एक जो है तरंग रूप दिया हुआ है और इनमें से किसका प्रतिनिधित्व करता है, यानी कि ये जो तरंग रूप है वो किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो दोस्तों आंसर है दो नंबर, यानी कि मॉड्यूलेशन सूचकांक 0.2 सहित एम्पलीट्यूड जो मॉड्यूलेशन होता है उसका जो है ये क्या करता है, प्रतिनिधित्व करता है, यानी कि इसका जो आंसर है वो दो नंबर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी संधारित्र में एक चतुर्थांश तरंग गति रहित लाइन समाप्त होती है तो निवेश प्रतिबाधा क्या होगी? तो दोस्तों आंसर है प्रेरणिक, यानी कि जिसे हम इंडक्टिव भी कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें चित्र में दर्शाए गए तर्क परिपथ का निर्गम क्या है? तो दोस्तों आंसर है इसमें y बराबर क्यू, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चित्र में दर्शाया गया परिपथ निम्नांकित प्रकारों में से किसका तर्क गेट है? तो दोस्तों आंसर है नोर गेट, यानी कि दोस्तों ये जो है क्या है, एक नोर गेट है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सत्यमान सारणी नीचे दी गई है, यानी कि दोस्तों ये सारणी दी गई है, इसके आधार पे जो है इसे हमें क्या करना है, इस क्वेश्चन का आंसर देना है। क्या यह है निम्नांकित गेट की है? तो दोस्तों आंसर है एक्स नोर गेट, यानी कि दोस्तों ये जो सारणी है वो किस गेट की है, वो है एक्स नोर गेट। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से किस कारण से सूक्ष्म तरंग संकेत भूवक्रता का अनुसरण कर सकता है? तो दोस्तों आंसर है डक्टिंग के द्वारा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें किसी संचार उपग्रह से टीवी संकेतों को सीधा प्राप्त करने के लिए इनमें से किस प्रकार के एंटीना की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों आंसर है चिकन मेश से, इस एंटीना की क्या है, इसमें आवश्यकता होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से किसे बनाकर किसी जेके फ्लिप फ्लॉप को एक डी फ्लिप फ्लॉप के रूप में जो है रूपांतरित किया जा सकता है? तो दोस्तों आंसर है जे बराबर बार के, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें बिना किसी लोड वाला व्यवहारिक ट्रांसफार्मर उसका क्या कार्य होता है? तो दोस्तों आंसर है इसमें सहकार्य प्रेरक के रूप में कार्य करता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जीनर डायोड निम्न में से किसके लिए प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों आंसर है स्थायीकरण के लिए, यानी कि दोस्तों जीनर डायोड का जो प्रयोग है वो स्टेबलाइजेशन के लिए किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, धारा प्रवर्धक के रूप में क्रिया करने हेतु ट्रांजिस्टर के लिए क्या जरूरी है? तो दोस्तों आंसर है इसकी उत्सर्जक आधार संधि अग्रदिशिक यानी कि अभिनत बायस की, जबकि संग्राही आधार संधि पश्च दिक यानी कि अभिनति की होती है। ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मॉसफेट को निम्न में से किसकी तरह प्रयोग किया जा सकता है? तो दोस्तों आंसर है उपयुक्त सभी, यानी कि दोस्तों मॉसफेट को प्रतिरोधक यानी कि रजिस्टर के रूप में, संधारित्र यानी कि कैपेसिटर के रूप में और स्विच के रूप में, यानी कि तीनों के रूप में जो है इसे प्रयोग किया जा सकता है। और मॉसफेट का दोस्तों पूरा जो नाम होता है वो होता है metal oxide semiconductor field effect transistor, ये जो है इसका पूरा नाम होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अवयव किस्म के मॉसफेट के प्रचालन यानी कि संक्रिया के लिए गेट वोल्टता को कैसे रखा जाता है? तो दोस्तों आंसर है ऋणात्मक के रूप में इसे रखा जाता है।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ट्रांजिस्टर की निवेश प्रतिबाधा क्या होती है? तो दोस्तों वो होती है लो यानी कि निम्न। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें साधारण संग्राही प्रवर्धक में क्या होती है? तो दोस्तों आंसर है निम्न आउटपुट प्रतिबाधा किंतु उच्च इनपुट प्रतिबाधा इसमें होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ट्रांजिस्टर प्रवर्धक में संधारित्र यानी कि कैपेसिटर का प्रयोजन क्या होता है? तो दोस्तों आंसर है एसी अवयव कंपोनेंट को युग्मित करना अथवा उपवार्गन करना, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डीएसबी यानी कि एससी संचारण में जिस आवृत्ति को संचारित नहीं किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों आंसर है वाहक आवृत्ति। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से अशुद्धि संसूचक बताइए। तो दोस्तों आंसर है विभव मापी, जिसे हम पोटेंशियोमीटर भी कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें एक आदर्श ऑपरेशनल एम्पलीफायर कितनी धारा कर्षित यानी कि ड्रॉ करता है? तो दोस्तों आंसर है शून्य धारा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एएम के ऊपर एफएम की क्या हानियां होती है? तो दोस्तों आंसर है बड़े बैंड विस्तार की आवश्यकता इसमें पड़ती है, किसमें? एफएम में। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें स्थिति नियंत्रण तंत्र में दर पुनर्निवेश फीडबैक यानी कि वोल्टता प्रदान करने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो दोस्तों आंसर है टेक्नो जनरेटर, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सर्वो प्रयोग के लिए प्रयुक्त की गई एसी मोटर क्या कहलाती है? तो दोस्तों आंसर है द्विप्रावस्था प्रेरण मोटर कहलाती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस द्विमात्रिक फ्लिप फ्लॉप यानी कि सिटकनी लेच के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों आंसर है आर एस एफ एफ के रूप में इसे प्रयोग किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, seven four seven seven V codec drive जो है ये क्या होता है? ये होता है सात खंडीय प्रदर्शक यानी कि सेवन सेगमेंट डिस्प्ले भी इसे कहा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मूल विधा किसका दूसरा नाम है? तो दोस्तों आंसर है स्पंद संक्रिया यानी कि पल्स ऑपरेशन जिसे कहा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिए गए परिपथ में तरंग स्वरूप की चरम से चरम वोल्टता क्या है? तो दोस्तों आंसर है आठ वोल्ट, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक प्रवर्धक में विनिमय विकृति की मौजूदगी का मुख्य कारण क्या होता है? तो दोस्तों आंसर है इसमें क्लास बी स्थिति में बायसिंग होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि जोर गेट का एक भी निवेश ऊंचा है तो गेट निर्गम होगा। तो दोस्तों आंसर है उच्च। तो दोस्तों ये जो है टेक्निकल पार्ट के यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड के जो टेक्निकल पार्ट के जो क्वेश्चन है उसका जो वीडियो है वो कंप्लीट हो चुका है। और दोस्तों ये जो वीडियो है वो आपके यूपी मेट्रो, DMRC यानी कि दिल्ली मेट्रो रेल और जयपुर मेट्रो के लिए जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगा। तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से देखें और पूरा देखें और अंत तक देखें। और इसके अलावा दोस्तों अगर आपको और अगर ओल्ड पेपर देखने हैं तो आप Mkn Academy के Youtube Channel को ज़्यादा से ज़्यादा जो है Subscribe करें और बेल Icon को दबाएँ।